हाय दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। बिहार में जितने भी भवन निर्माण से जुड़ी लेबर होते हैं, वो चाहे महिला हो या फिर पुरुष हो, तो आप सभी को पता ही है कि उनका जो है बिहार राज्य के तरफ से एक जो है labour card जारी किया जाता है, जो बेसिकली देखने में कुछ इस तरह से होता है। ऐसे में मान लीजिए आपके पास भी ये labour card है तो आपको जो है शादी पे पैसे मिल सकते हैं। इसमें आपको हम बता दें केवल लड़कियों के लिए मतलब योजना चलाया जाता है, लड़कों के लिए नहीं होता है। मान लीजिए कोई ऐसा महिलाएं हैं जो यहाँ पे labour card बनवाई हुई है और उनका भी शादी नहीं हुआ है और वयस्क हो गई है और शादी करना चाहती है, तो उनको यहाँ पे पचास हज़ार रुपये तक का जो है अनुदान मिलेगा। साथ ही साथ मान लीजिए आप एक मतलब जेंट्स भी है या फिर लेडीज़ भी है, आपका शादी हो गया है बट आपका जो लड़की है, मतलब दो लड़की, कम से कम दो लड़कियों को ये मिल सकता है, तो लड़की है उसका भी शादी होने वाला है या फिर हो रहा है, उसके बाद यहाँ पे जो है पचास हज़ार रुपये तक का जो है सहायता राशि, यहाँ पे जो वित्तीय सहायता राशि होता है वो दिया जाएगा। और इसका जो फॉर्म है पूरी तरह से आप ऑनलाइन फॉर्म को फिल कर सकते हैं, कहीं आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। तो आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कैसे फॉर्म को फिल करना है, किस तरह से जो labour card आ, मतलब विवाह योजना पैसा मिलता है उसको किस तरह से आपको क्लेम करना है, सारा चीज़ इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, उसके लिए सबसे पहले अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में टाइप करना है easy to net dot com. इसका हम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि Bihar Lebor Card Vivah Yojana आपको एक आर्टिकल मिलेगा। थोड़ा लेट से आएंगे तो आपको जो है आर्टिकल यहाँ पे नहीं मिलेगा, तो आप चाहें तो यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने जो लिंक दिया हुआ है उस पर क्लिक करके इस आर्टिकल को यहाँ से ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद सारा जानकारी जो है क्लियर करके यहाँ पे बताया गया है, जिसको आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। यहाँ पे आप आएंगे तो सबसे पहले योग्यता के बारे में समझ लीजिए कि आखिर पैसे किनको मिलते हैं। देखिए, श्रमिक बिहार का स्थायी निवासी होना चाहिए। इस योजना के तहत केवल बिहार के जो labour card धारक होते हैं उनको ही पैसे दिए जाते हैं। इस योजना का लाभ जो रजिस्टर पुरुष या फिर महिला कोई कामगार तीन वर्ष तक अनिवार्य रूप से जो है सदस्य रहने पर उनके दो वयस्क पुत्रियों को अथवा खुद महिला सदस्यों को ही मिलता है। ठीक है, इस योजना का लाभ लेने के लिए महिला कामगार वयस्क होना चाहिए और दूसरी शादी करने वाले जो भी श्रमिक होते हैं इस योजना का हकदार नहीं होते हैं। इस योजना का लाभ जो है बिहार अंतर्जातीय योजना के अतिरिक्त, यानी कि अगर आपने बिहार अंतर्जातीय योजना का भी लाभ लिया हुआ है तो इसको भी आप ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसमें आपको जो है पचास रुपये देख सकते हैं कि वित्तीय सहायता के रूप में जो है यहाँ पे राशि दी जाती है, तो इसके लिए आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फॉर्म को फिल करने का जो प्रक्रिया है पूरी तरह से देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑनलाइन है, आप ऑनलाइन फॉर्म को फिल कर सकते हैं, जिसकी संपूर्ण जानकारी यहाँ पे बताया गया है। बट हम इस वीडियो में आपको सारा जानकारी क्लियर करके बता ही देते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। साथ ही साथ जो labour card धारक होते हैं उनके लिए जो है काफ़ी सारे यहाँ पे स्कीम चलते हैं, जैसे कि देख सकते हैं कि मातृत्व लाभ हो गया, शिक्षा के लिए वित्तीय सहायता दिया जाता है, विवाह के लिए जो वित्तीय सहायता दिया जाता है उसके बारे में इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं। ठीक है, साइकिल क्रय योजना के अंतर्गत जो है पैसे मिलते हैं, औजार क्रय करने के लिए पैसे मिलते हैं, पेंशन हो गया, भवन मर मरम्मती के लिए जो अनुदान यहाँ पे मिलता है बीस हज़ार रुपये, मतलब बहुत सारे यहाँ पे देख सकते हैं कि labour card धारियों के लिए जो है अलग अलग स्कीम चलाए जाते हैं, जिसके हिसाब से आपको ऑनलाइन ही मोड में फॉर्म को फिल करना होता है। इसके रिगार्डिंग अगर आप जानकारी चाहिए किसी भी एक स्कीम पे तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, उस पर हम वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो है आपको लिंक मिलेगा, जैसे कि मान लीजिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का जो बटन है इसके सामने क्लिक here का ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप बिहार का जो labour card, जैसे कि Bihar building and other construction worker welfare board का जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे आप आ जाएंगे। देखिए यहाँ पे जो है स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ से एप्लीकेशन का जो स्टेटस है वो चेक कर सकते हैं। तो यहाँ अप्लाई फॉर स्कीम के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहाँ से आपको जो है labour card नंबर मांगा जाएगा। Labour card का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपसे मांगा जाएगा। अब आप लोग कहेंगे कि हमारा जो labour card रजिस्ट्रेशन नंबर है हमको पता ही नहीं है, तो उसको आप यहाँ से निकाल भी सकते हैं। उसके लिए आप आएंगे तो यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट का एक बटन दिया गया है, इसके सामने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद बिहार बिल्डिंग अदर कंस्ट्रक्शन जो वेलफेयर बोर्ड का ऑफिशियल पोर्टल है वहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है रजिस्टर लेबर, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद अपना ज़िला यहाँ सेलेक्ट कर लेना है कि आपका ज़िला कौन सा है। उसके बाद आप शहरी से आते हैं कि ग्रामीण से आते हैं बताएंगे। उसके बाद प्रखंड को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, पंचायत को सिलेक्ट करेंगे और सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो इस पंचायत में जितने भी labour card धारी होंगे उनका जो है इस तरह से लिस्ट खुल जाएगा, जिसमें उनका रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, फादर नेम, कौन सा वो काम करते हैं, डिस्ट्रिक्ट क्या है और कब उसका डेट ऑफ बर्थ क्या है, कब रजिस्ट्रेशन हुआ है, ऐसा सारा जानकारी जो यहाँ पे आपको क्लियर करके मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल रहा है, जैसे मान लीजिए आपका भी इसमें नाम है, यहाँ पे देखेंगे तो बहुत लंबा चौड़ा लिस्ट होता है जिसको आप चेक कर सकते हैं, एक एक ढूंढ कर चेक कर सकते हैं कि आपका जो इसमें नाम है कि नहीं। तो इस तरह से आपको चेक करना है। चेक करने के बाद आपको लगता है कि जो भी यहाँ पे हमारा नाम यहाँ पे शो कर रहा है तो उसके सामने जो है रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिलेगा, जिसको यहाँ से आपको कॉपी करना होगा। इस तरह से कॉपी कर लीजिएगा और उसके बाद आपको यहाँ पे लाकर उसको पेस्ट करना है। जैसे मान लीजिए कि आपका ये labour card नंबर है तो आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे, या फिर आपके पास जो कार्ड होगा उस पर भी labour card नंबर रहता है उसको डालेंगे, शो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप शो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस labour card के रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन है, जैसे कि नाम है, आवेदन संख्या है, एप्लीकेशन डेट है, मतलब सारे जानकारी जो है कुछ इस तरह से खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे नीचे आएंगे, देख सकते हैं कि यहाँ पे सेलेक्ट स्कीम का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। एक बार बस क्लिक करिएगा, इस तरह से आपका जो है स्कीम शो कर देगा। उसके बाद यहाँ पे स्कीम का नाम आपको सिलेक्ट करना होगा। तो देखिए यहाँ पे जो है labour card धारियों के लिए अलग अलग स्कीम यहाँ पे चलाए जाते हैं, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहीं पे देख सकते हैं कि फिनेंशियल असिस्टेंस फॉर मैरिज का एक ऑप्शन होता है जिसको आप सिलेक्ट करेंगे। इसी के तहत जो यहाँ पे पैसे दिए जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे श्रेणी आपको सिलेक्ट करना है। तो श्रेणी में देख सकते हैं कि रजिस्टर मेल और फीमेल वर्कर ही यहाँ पे आएगा, मतलब फीमेल वर्कर हैं अगर वो शादी नहीं की हैं, शादी कर रही हैं तो उनको मिलेगा, और मेल है तो उनके जो बच्ची होती हैं, मतलब दो बच्चियों के लिए यहाँ पे मिल सकता है, मतलब लड़कियों के शादी पर, ठीक है।
तो यहाँ पे सेलेक्ट करना है तो अमाउंट यहाँ पे आपका जो है पचास सौ रुपया इस तरह से आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, ठीक है। यानी कि पचास सौ रुपया जो यहाँ पे वित्तीय सहायता मिलता है। यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना होता है, जैसे कि विवाह का जो निबंधन प्रमाण पत्र होता है, ईजिली आप अपने ग्राम के जो मुखिया है, प्रधान है, उनसे आप बनवा सकते हैं। एक फॉर्म आता है, उस फॉर्म को डाउनलोड करेंगे, हम आपको फॉर्म डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर वेबसाइट में ही ऐड कर देंगे। उस फॉर्म को डाउनलोड करेंगे, भरेंगे और ले आकर अपने मुखिया से यहाँ पे प्रमाणित करवाएंगे। बेसिकली आपका जो ग्राम पंचायत के सचिव होते हैं वही रजिस्ट्रार होते हैं, यहाँ पे आपका एक डिक्लेरेशन कर देंगे, आपका निबंधन प्रमाण पत्र बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पे वर और वधू का आधार कार्ड आपको देना होगा। उसके बाद दोनों को मतलब एक ही में स्कैन कर लीजिएगा, एक ही पीडीएफ ही में उसको यहाँ से अपलोड कर दीजिएगा, ठीक है। इस तरह से अपलोड हो जाएगा। उसके बाद विवाह का फोटो या फिर जो भी आपने कार्ड वार्ड छपवाया था, जैसे आमंत्रण करने के लिए किसी को कार्ड आप छपवाते हैं, वो कार्ड का भी यहाँ पे आपको प्रति देना पड़ेगा। तो विवाह का फोटो भी लगाइएगा, उसमें जो कार्ड आपने छपवाया था शादी में, शादी आप कर रहे होंगे तो कार्ड यहाँ पे छपवाई होंगे, उसको भी यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा, ठीक है। अपलोड करने के बाद यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, तो आपका जो फॉर्म है यहाँ पे फिल हो जाएगा। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने यहाँ पे क्लियर करके बताया है किस तरह से जो है स्कीम के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं बड़ी आसानी से। एक बातों का ध्यान रखिएगा, शादी होने वाला है तभी अप्लाई करिएगा तो बहुत ही बढ़िया आपको यहाँ पे मतलब लाभ मिलेगा। मान लीजिए कि आपको इस साल शादी करना है या फिर आपके बच्चियों का शादी हो रहा है, तो उस समय जो है इस फॉर्म को फिल कर दीजिएगा, क्योंकि उस समय जो है आपके पास जो कार्ड वगैरह वगैरह होता है, इन्विटेशन कार्ड रहता है, तो उस समय आप फॉर्म को फिल करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। और आपको हम बता दें कि इसका जो वेरिफिकेशन होता है, श्रम जो परिवर्तन पदाधिकारी होते हैं उनके द्वारा वेरीफाई किया जाएगा, देखा जाएगा कि वाकई में जो है आप इसके लायक है या भी नहीं है, वाकई में ऐसा आपका कंडीशन है कि नहीं है। तो बस ये छोटा सा प्रक्रिया था जो मैं आपको बताना चाह रहा था। उम्मीद करते हैं कि आपको जो है सारा जानकारी मिल गया होगा। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।